नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारी चर्चा का विषय बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा है। हम तैयारी कर रहे हैं भौतिकी की और ये है कक्षा 12वीं के छत्तीसगढ़ बोर्ड के exam ki taiyari. यहाँ पर आपको हमारे एप्लीकेशन में एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से जो है सारे के सारे कंटेंट मिल जाएंगे। और इसी सिलसिले में हम लोगों ने कुछ पूर्व प्रश्न पत्रों के बारे में बातें की थी। 2022 के इस प्रश्न को दिखाओ, इसके बाद में जो है हम लोगों ने 2019 में पूछे गए इस प्रश्न के बारे में चर्चा की और अंत में जो है हमारे पास में चर्चा के लिए विषय था कि 2020 में जो है हमसे पूछा गया है कि, कि ये सिद्ध करना है कि धारा लूप का जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण यानी कि पीएम होता है, इसका मान किसके बराबर होता है? इसका मान उस लूप में बहने वाली धारा आई और उसके क्षेत्रफल ए के बराबर होता है। ये कहानी थोड़ी सी लंबी है, इसको जो है ध्यान से देखेंगे। चलिए आइए देखते हैं। हम लोगों ने एक आ, क्या किया, हम लोगों ने एक क्षेत्र मतलब एक धारावाही लूप ले लिया। ये एक आयताकार लूप है जिसकी लंबाई L है, जिसकी जो है चौड़ाई W है और इस पर जो है हम लगने वाले बल और उसके बाद में बल आघूर्ण के बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि यदि इसे हम एक समान चुंबकीय क्षेत्र B पे रख देते हैं तो इस पर जो है एक बल लगेगा जो चुंबकीय बल होगा। चुंबकीय बल के लगे जाने पर जो है हम जो है यहाँ पर इसके मान की गणना करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि बाएं हाथ का नियम जो है हमको बताता है कि यदि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हमारी जो है मिडिल मतलब हमारी तर्जनी और उसके बाद में यदि धारा की दिशा जो है हमारी मध्यमा से जो है हो प्रदर्शित हो तो जो है इस पर लगने वाला बल ऊपर की ओर लगता है। यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस प्रकार और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इस प्रकार और विद्युत धारा की जो दिशा है वो इस प्रकार है। तो अब हम देखेंगे कि यहाँ पर अंदर की ओर एक बल लगेगा, इस बल का नाम हम F is F रख देते हैं और इसी प्रकार से क्योंकि यहाँ पर धारा नीचे की ओर लग रही है और यहाँ पर जो है मामला इस प्रकार है कि ये है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ये हो गया धारा की दिशा, तो यहाँ पर ऊपर की ओर बल लगेगा और ये वाला बल हो जाएगा ये देखिए F। ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम एक और बात करेंगे कि कुल मिला के चुंबकीय बल का मान क्या होता है। चुंबकीय बल F का मान होता है I D L B sine theta और यहाँ पर जो है क्योंकि यहाँ पर ये जो कोण साइन थीटा है वो चुंबकीय क्षेत्र और लंबाई के ऊपर है जो कि 90 अंश का कोण बन रहा है, तो हम ये बोल सकते हैं F बराबर I D L B. यदि जो है हम एक छोटे से बल का समाकलन करेंगे तो हमको मिल जाएगा F बराबर I L B. ठीक है, ये बल की गणना हम लोगों ने की है। अब इसके बाद में हम क्या देख रहे हैं कि समान मैग्नीट्यूड का यानी कि समान जो है परिमाण का एक बल अंदर की ओर और यहाँ बाहर की ओर लग रहा है। ऐसी स्थिति में जो है हम इसे युग्म बल का नाम दे सकते हैं, यानी कि कपल फोर्स बोल सकते हैं। और ऐसा कपल फोर्स जो है जिनके बीच की जो दूरी है, लंबवत दूरी है, वो कितनी है, डब्लू है। तो ऐसे में जो है ये क्या करेगा, एक घूर्णीय प्रभाव को उत्पन्न करेगा, यानी कि बल आघूर्ण का मान यदि हम निकालना चाहें तो टाउ का मान होता है पी, टाउ का मान क्या होता है, टाउ का मान होता है बल गुणा इसकी जो लंबवत दूरी है वो। तो यहाँ पर लंबवत दूरी क्या है, डब्लू है। तो ये ये जो है इस प्रकार से हम यहाँ पर यहाँ पर जो है इस प्रकार से जो है हम बल बल आघूर्ण का मान की गणना कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए हमको क्या मिल गया, यहाँ पर टाउ का मान मिल जाता है I L B गुणा डब्लू, और यहाँ से जो है जब हम जो है दोनों चीज़ों को एक साथ रख के देखेंगे तो L और गुणा W जब हम करते हैं तो हमको यहाँ पर क्या मिलता है, हमको यहाँ पर मिलता है क्षेत्रफल। तो इस प्रकार से जो है बल आघूर्ण का मान हमको क्या पता चला, बल आघूर्ण टाउ का मान हो जाता है आई यानी कि धारा गुणा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और गुणा क्षेत्रफल। अब हम इस बल आघूर्ण की गणना तुलना किसी से करेंगे तो हम यहाँ पर जो है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव को रखकर देखते हैं और यहाँ से जो है हमको बात अच्छे से समझ में आएगी। एक समान चुंबकीय क्षेत्र हम लोगों ने बना लिया और एक समान चुंबकीय क्षेत्र में हम एक चुंबकीय द्विध्रुव रख देते हैं, तो ये हमारा चुंबकीय द्विध्रुव हो गया जिसकी लंबाई हम लोगों ने मान ली L है, 2L है, और यहाँ पर जो है हमको उत्तरी ध्रुव और यहाँ पर हमको दक्षिणी ध्रुव दिखाई देता है। इस स्थिति में जो है यहाँ पर जो है यदि हम मानते हैं कि इनका जो इनका जो है ध्रुव प्राबल्य यदि m होगा तो हम ध्रुव प्राबल्य m से जो है यहाँ पर लगने वाले बल की गणना कर पाएंगे, जो कि हो जाएगा F बराबर B गुणा m, और इसी प्रकार से विपरीत दिशा में भी यहाँ पर F बराबर BM यहाँ पर बल लग रहा होगा। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि यहाँ पर लगने वाले बल आघूर्ण की बात करना चाहते हैं यदि, तो हम देखेंगे कि यहाँ पर ये कोण अगर हम लोगों ने मान लिया थीटा है तो यहाँ पर हमको एक समकोण त्रिभुज दिखाई देता है जहाँ पर एक कोण थीटा है, ये लंबाई d मान लीजिए हम लोगों ने, और यहाँ पर ये 2L हो जाता है। तो हम देखेंगे, क्या देखेंगे भैया, हम देखेंगे कि साइन थीटा का मान होता है लंब बटा कर्ण, तो यहाँ पर लंब का मान d और कर्ण का मान 2l हो जाता है। और यहाँ से हम देखेंगे कि d का मान हो जाता है 2l sine theta. अब जो है हम क्या देखने वाले हैं, यहाँ पर जो है बल आघूर्ण की गणना किस प्रकार की जा सकती है, तो टाउ का मान होता है F गुणा D, जहाँ पर D जो है लंबवत दूरी है और D D का मान यहाँ पर आ गया, तो यहाँ पर टाउ का मान हो जाता है B गुणा M और यहाँ से हो जाएगा 2L sine theta. हम यहाँ अगर ये मान लें कि साइन थीटा का मान जो है वो, चलिए ठीक है। अब यहाँ हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर जो हम बल आघूर्ण निकाल रहे हैं तो हमें एक राशि विशेष तौर पर दिखाई देती है m और यहाँ 2L। हम लोगों ने चुंबकीय बल आघूर्ण PM का मान निकाला था और ये होता है 2ml, और यहाँ से टाउ का मान हो जाता है B गुणा PM और साइन थीटा। अगर हम जो है इस पर विशेष तौर पर चर्चा करना चाहें तो इसे हम लिख सकते हैं टाउ बराबर B क्रॉस PM, और यहाँ पर हमें बल आघूर्ण का मान मिल जाता है। उसी प्रकार से जो है जब हम यहाँ पर जो है बल आघूर्ण का मान देख रहे हैं तो हम यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि ये जो है टाउ का मान, टाउ का मान हम लिख सकते हैं आई गुणा बी क्रॉस ए, और यहाँ पर जो है हम अगर ध्यान दें तो हमको जो है फिर इसको और दूसरे तरीके से लिखते बन जाएगा बी क्रॉस आई ए। और अगर हम जो है इन दोनों राशियों की गणना करें या तुलना करें तो हमें दिखाई देता है कि जहां एक जगह हम लोगों ने लिखा, जहां एक जगह हम लोगों ने लिखा टाउ बराबर बी गुणा P, B cross P M, और यहाँ पर जो है हम लिख सकते हैं कि tau is equal to B cross I A. तो इससे सिद्ध होता है कि हमारा जो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण है वह असल में धारा और क्षेत्रफल के गुणनफल के बराबर होता है। अब यदि यहाँ पर जो है हम एक एक केवल एक लूप लगाने के बजाय यदि हम चक्करों की संख्या n गुना बढ़ा दें तो हमें चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण का मान एन आई ए मिलता है, और ये जो है हमारे प्रश्न का उत्तर देता है। 2020 में प्रश्न पूछा गया था और मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।